jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand कैबिनेट की अहम बैठक आज। Jharkhand कैबिनेट की बैठक प्रोजेक्ट भवन स्थित मंत्रालय कक्ष में बुधवार को तीन बजे दोपहर से होगी। पहले यह बैठक पाँच बजे शाम से निर्धारित थी। बता दें, देर शाम तक बैठक चलने की स्थिति में मंत्रियों से लेकर कर्मियों तक का रूटीन प्रभावित हो रहा था, जिस कारण बैठक को दोपहर तीन बजे ही रखा गया। बता दें, इस अहम बैठक में देवघर के त्रिकुट पर्वत के रोपवे हादसे पर चर्चा होने की उम्मीद है। इसके साथ ही Jharkhand में पंचायत चुनाव की तिथि की घोषणा कर दी गई है। आपको बता दें कि Jharkhand ओबीसी आरक्षण मंच की ओर से पंचायत चुनाव में ओबीसी को आरक्षण नहीं देने के खिलाफ Jharkhand हाई कोर्ट में याचिका भी दाखिल करने की तैयारी कर रही है। Jharkhand नगरपालिका अधिनियम को राज्यपाल ने दी स्वीकृति। राज्यपाल रमेश बैस ने नगर विकास व आवास विभाग द्वारा तैयार नगरपालिका परिषद के कार्य संचालन नियमावली को स्वीकृति प्रदान कर दी है। राज्यपाल ने Jharkhand नगरपालिका अधिनियम 2011 की धारा नवासी व 590 में प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए स्वीकृति प्रदान की। इन नियमावली को Jharkhand नगरपालिका परिषद बैठक प्रक्रिया एवं कार्य संचालन नियमावली 2022 कहा जाएगा। पढ़ाई छोड़ काम में लगी रही Jharkhand की बहत्तर प्रतिशत छात्राएँ। राज्य में कोविड के कारण दो वर्ष तक स्कूलों में पढ़ाई बाधित रही। कक्षा पाँच तक स्कूलों का संचालन नहीं हुआ। विद्यालय बंद रहने से बच्चों की पढ़ाई को काफ़ी नुकसान पहुंचा। कोविड के दौरान पढ़ाई को लेकर हुए सर्वे में यह बात सामने आई है कि विद्यालय बंद रहने की अवधि में छात्राएं घरेलू कामकाज में अधिक समय लगी रही। बहत्तर फीसदी छात्राओं ने घरेलू काम में अधिक समय दिया। पढ़ाई के लिए उन्हें समय नहीं मिला। अगर समय मिला भी तो काफ़ी कम। कोविड के दौरान बच्चों की पढ़ाई को हुए नुकसान की भरपाई को लेकर मंगलवार को शुरू हुए दो दिवसीय राष्ट्रीय कॉन्क्लेव यह बात सामने आई है। सरकारी स्कूलों का बदलेगा समय। राज्य में सरकारी स्कूल के समय के संचालन में बदलाव किया जाएगा। राज्य में गर्मी बढ़ने व शिक्षक संगठनों के आग्रह के बाद शिक्षा विभाग ने समय में बदलाव का निर्णय लिया है। स्कूल के समय में बदलाव को लेकर तैयार किए गए प्रस्ताव को शिक्षा मंत्री के पास भेजा गया है। शिक्षा मंत्री की सहमति के बाद विभाग आदेश जारी करेगा। वहीं शिक्षक संगठनों ने सुबह साढ़े छः से साढ़े ग्यारह बजे तक कक्षा संचालन की मांग की है। इससे पहले विभाग द्वारा एक अप्रैल से स्कूलों के समय में बदलाव किया गया था। आदिवासी के हितैषी नहीं हैं सीएम Hemant. इंदकाटा गांव के मोरागटाण मैदान में मंगलवार की शाम झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति चक्रधरपुर का महाजुटान कार्यक्रम आयोजित हुआ।
जहां पर खतियान आधारित स्थानीय और नियोजन नीति के लिए हुंकार भरी गई। कार्यक्रम के मुख्य वक्ता और कोयलारी से आए युवा नेता टाइगर जयराम महतो थे। उन्होंने झारखंडी हितों को लेकर अपनी बात को रखी। उन्होंने कहा कि अट्ठासी सालों की संघर्ष के बाद हमें अलग Jharkhand मिला। 1912 में पहली बार Jharkhand को अलग करने की गूंज उठी थी। अट्ठासी हज़ार लोगों ने बलिदान दिया, तब जाकर Jharkhand मिला। अब हम सभी झारखंडी कैसे मान ले? जिस तरह बंगाल में रहने वाले हर व्यक्ति बंगाली नहीं, बिहार में रहने वाले हर व्यक्ति बिहारी नहीं, Jharkhand में रहने वाला हर व्यक्ति झारखंडी कैसे हो सकता है? पलामू में अपराधियों ने रात्रि प्रहरी की चाकू मारकर की हत्या। पलामू जिले के हरिहरगंज शहर के रात्रि प्रहरी 30 वर्षीय लोकेंद्र बहादुर को मंगलवार की रात अज्ञात अपराधी ने पेट में चाकू मार दिया। वह नेपाल के अच्छानु जिला अंतर्गत नाडा गांव का रहने वाला था। इस संबंध में पुलिस निरीक्षक सह थाना प्रभारी सुदामा कुमार दास ने बताया कि घायल अवस्था में पुलिस ने उनका इलाज हरिहरगंज सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर कराया। पंचायत चुनाव में लाउडस्पीकर के प्रयोग के लिए गाइडलाइन जारी। पंचायत चुनाव के दौरान लाउडस्पीकरों का प्रयोग सक्षम पदाधिकारी की लिखित अनुमति के बिना नहीं किया जाएगा। स्थानीय भवनों या गतिशील वाहनों पर लगे लाउडस्पीकरों का प्रयोग रात 10 से सुबह 6 बजे तक वर्जित रहेगा। लाउडस्पीकर की ध्वनि में अनुमति प्राप्त डेसिबल का ध्यान रखना अनिवार्य होगा। जितनी संख्या में साउंड बॉक्स व चोंगों की अनुमति है, उससे अधिक का प्रयोग नहीं किया जाएगा। राज्य निर्वाचन आयोग ने इससे संबंधित निर्देश सभी उपायुक्त को जारी किया है। जेईई मेंस एग्जाम डेट जारी। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा आयोजित की जाने वाली जेईई मेंस 2022 की तारीखों का ऐलान हो गया है। यह महत्वपूर्ण परीक्षा 20 जून से 29 जून तक आयोजित की जा रही है। हालांकि बोर्ड परीक्षाएं और दूसरे राज्यों की अन्य प्रवेश परीक्षाओं से जेईई मेंस एग्जाम डेट टकरा रही है, लेकिन जेईई मेंस परीक्षा 2022 अपनी तय तिथि पर ही शुरू होगी। अब तक की जानकारी के अनुसार जेईई मेंस परीक्षा को लेकर ऐसी कोई संभावना नहीं है कि एनटीए एक बार फिर से जेईई मेंस की तारीखों में बदलाव करेगा। CBSE tenth twelfth admit card जारी। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई दसवीं और बारहवीं कक्षा टर्म टू परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिए हैं। छात्रों की सहूलियत के लिए एडमिट कार्ड ऑनलाइन जारी कर दिए गए हैं। संबंधित स्कूल सीबीएसई बोर्ड परीक्षा के एडमिट कार्ड अब आधिकारिक website at the rate C B S E dot G O V dot in से डाउनलोड कर सकते हैं। ये बोर्ड परीक्षा के लिए हॉल टिकट है। सीबीएसई टर्म टू की परीक्षा दोनों कक्षाओं के लिए 26 अप्रैल 2022 से शुरू होगी। नवोदय विद्यालय कक्षा छः एडमिट कार्ड जारी। नवोदय विद्यालय समिति ने कक्षा छः की प्रवेश परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। नवोदय विद्यालय में कक्षा छः में नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा 30 अप्रैल को ली जाएगी। छात्र अपना एडमिट कार्ड नवोदय विद्यालय समिति की आधिकारिक website Navodaya dot G O V dot in पर जाकर हासिल कर सकते हैं।
एनवीएस 30 अप्रैल को कक्षा छह में प्रवेश के लिए चयन परीक्षा आयोजित करेगा। यह परीक्षा एक ही दिन और एक ही पाली में ली जाएगी। चयन परीक्षा 30 अप्रैल को सुबह साढ़े ग्यारह बजे से डेढ़ बजे तक दो घंटे की अवधि के लिए आयोजित की जाएगी। देवघर रोपवे हादसे में रेस्क्यू टीम में शामिल जवानों से आज प्रधानमंत्री करेंगे वार्ता। देवघर रोपवे हादसे में रेस्क्यू टीम में शामिल जवानों से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज बुधवार की रात आठ बजे वर्चुअल वार्ता करेंगे। जवान ने जिस तरीके से हादसे में केबिन में फंसे पर्यटकों को सुरक्षित निकालने में अदम्य साहस का परिचय दिया, वह तारीफ योग्य है। आपको बता दें कि Deoghar Trikut ropeway rescue operation में 290 से अधिक जवान लगे थे। आर्मी के एक ब्रिगेडियर, दो कर्नल के साथ 50 जवान व मेडिकल टीम थी। इसके अलावा आईटीबीपी के 50 जवान व अधिकारी रेस्क्यू में साथ दे रहे थे। पलामू के कुणाल हत्याकांड मामले में छोटू ने किया आत्मसमर्पण। पलामू शहर के चर्चित डॉन कुणाल हत्याकांड मामले में आरोपित गोविंद सिंह उर्फ छोटू ने मंगलवार को पुलिस अधीक्षक के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया है। वह एक अन्य कुख्यात डॉन डब्लू सिंह का छोटा भाई है। गोविंद सिंह कुणाल की हत्या के बाद से फरार चल रहा था। यह जानकारी शहर थाना प्रभारी अरुण महथा ने दी है। वे बुधवार को शहर थाना परिसर में संवाददाताओं से बात कर रहे थे। लोहरदगा में ड्रोन से की जा रही निगरानी। लोहरदगा सदर थाना क्षेत्र के हिरही गांव में 10 अप्रैल की शाम रामनवमी शोभा यात्रा पर पथराव के बाद भड़की सांप्रदायिक हिंसा एवं उससे उत्पन्न तनाव थमने का नाम नहीं ले रहा। रामनवमी की रात एक दर्जन वाहनों और तीन घरों को फूंक जाने के बाद पुलिस प्रशासन की चाक चौबंद सुरक्षा व्यवस्था के बाद सोमवार की देर रात उपद्रवियों ने जहां हेसल गांव में झोपड़ीनुमा एक होटल में आग लगा दी थी, वहीं मंगलवार की रात शहर के अमला टोली बुचन गली में फिर पत्थरबाजी हुई। इसके बाद क्षेत्र में फिर तनाव व्याप्त हो गया। एहतियात के तौर पर अफवाह फैलाने से रोकने के लिए रामनवमी की आधी रात से ही जिले में इंटरनेट सेवा भी ठप कर दिए जाने के बाद प्रशासन ने पूरे मामले की जांच के लिए मंगलवार को एसआईटी का गठन कर दिया है। पंचायत चुनाव में ओबीसी का मामला गरमाया। Jharkhand ओबीसी आरक्षण मंच की ओर से पंचायत चुनाव में ओबीसी को आरक्षण नहीं देने के खिलाफ Jharkhand हाईकोर्ट में याचिका दाखिल करने की तैयारी कर रही है। मंच के अध्यक्ष कैलाश यादव ने कहा है कि अगर सरकार सात दिनों में इस मामले में कोई निर्णय नहीं लेती तो मंच हाई कोर्ट में याचिका दाखिल करेगी। इससे पहले Jharkhand ओबीसी आरक्षण मंच की ओर से चुनाव में ओबीसी को आरक्षण नहीं दिए जाने को लेकर बैठक हुई। इस दौरान कैलाश यादव ने कहा कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सरकार ने पंचायत चुनाव में ओबीसी आरक्षण को समाप्त करने का असंवैधानिक निर्णय लिया है।
Jharkhand में बारिश की संभावना। राजधानी Ranchi समेत आसपास के जिलों में गर्मी की तपिश से लोगों का हाल बेहाल है। मार्च के बाद अब अप्रैल में भी राहत मिलने की संभावना कम ही है। कई जिलों में हीट वेव की स्थिति बनी हुई है। इसी बीच मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि आज भी राजधानी का मौसम शुष्क रहेगा और आसमान साफ रहेगा। वहीं 16 अप्रैल को Jharkhand के पूर्वी हिस्सों में कहीं कहीं आंशिक बादल छाए रहने के साथ साथ हल्की बारिश की संभावना है। वहीं 17 और 18 अप्रैल को राज्य के पूर्वी हिस्सों में कहीं कहीं गर्जन के साथ साथ बारिश की संभावना है। हालाँकि इन बारिशों का राजधानी के तापमान पर कुछ खास बदलाव के संकेत नहीं मिले हैं और लगातार चार से पाँच दिनों तक तापमान 40 के पार रहने का पूर्वानुमान किया गया है। आज भी उत्तर पश्चिमी और मध्य हिस्सों में हीट वेव चलने की संभावना है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.